नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। देखिए, जब भी आप कोई तोता पालते हैं तो बर्ड्स को पालने से पहले उसके एनाटॉमी, फिजियोलॉजी के बारे में आपको ज़रूर नॉलेज होनी चाहिए कि आपका बर्ड्स किस एज में जाकर के जो है मैच्योर होता है, उसका लाइफ स्पैन कितना है, एक टाइम में वो कितने अंडे देता है और अंडे का इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है। ये सब चीज़ें इसलिए ज़रूरी होती हैं कि जो, क्योंकि जब आप एज ए हॉबी के तौर पर जब भी आप इस, इस शौक़ की शुरुआत करते हैं तो आपको आपके मन में ज़रूर कहीं ना कहीं एक ख्याल रहता है कि आप जो बर्ड्स पाल रहे हैं वो थोड़े दिनों बाद जब मैच्योर हो जाएगा तो कहीं ब्रीड करेगा और आप जो है अंदर से ये सोचते हो कि आप इसके बेबी लेना चाहेंगे। हर तोते की जो है एडोलेसेंस एज अलग-अलग होती है। पार्टिकुलर कुछ पैराकीट्स ऐसे होते हैं जो बहुत ही छोटी एज में ब्रीड करना स्टार्ट कर देते हैं। जो लार्ज पैराकीट्स होते हैं वो पाँच से छः साल की एज में जाकर के मैच्योर होते हैं। यानी आप मैकाऊ पाल रहे हो या अफ्रीकन ग्रे पैरेट्स पाल रहे हो और आप ये सोचो कि आप लाते ही उससे छः महीने में या एक साल के अंदर उनसे अंडे बच्चे ले लेंगे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। और ये सब चीज़ें आप कैसे हैं, इसके लिए आप किसी डॉक्टर की मदद ले सकते हैं या अपना नॉलेज बढ़ाने के लिए आप गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं कि बर्ड्स का लाइफ स्पैन कितना है, किस एज में जाकर के इसमें एडोलेसेंस एज आती है। इसलिए बर्ड्स का चुनाव करने से पहले आपको इन चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए। दूसरा, बर्ड्स की डाइट के बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। बर्ड्स का पर स्पेस के केज रिक्वायरमेंट कितनी है, क्योंकि आप ये जरूर देखिए कि आप जो बर्ड्स पाल रहे हो जब उसको केज के अंदर रखा है तो उसकी मिनिमम स्पेस रिक्वायरमेंट आपको जरूर पता होनी चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि आपने बर्ड्स पाल लिया है, बहुत अच्छे से आप उसको डाइट खूब अच्छी दे रहे हो, लेकिन आपका बर्ड्स जो है अंदर ही अंदर स्ट्रेस में जा रहा है, क्योंकि जो उसका मिनिमम स्पेस उसको घूमने फिरने के लिए, उड़ने के लिए चाहिए, आप वो स्पेस प्रोवाइड नहीं कर रहे, तो कहीं ना कहीं वो आपके बर्ड्स की हेल्थ को अफेक्ट करेगा ही करेगा। इसलिए हर ब्रीड्स की स्पेस रिक्वायरमेंट जो है अलग-अलग होती है। इवन जैसे आप बजरीगर देखते हो, कॉकटेल देखते हो, लव बर्ड्स देखते हो, इन तीनों की केज की स्पेस रिक्वायरमेंट भी अलग-अलग है। जो बड़े पैराकीट्स हैं जैसे मैकाऊ हो गया, आपका अफ्रीकन ग्रे पैरेट्स हो गया या लॉरी कीट्स हो गया, इन सब के लिए जो है बड़े केज की स्पेस की रिक्वायरमेंट होती है। दूसरा, एक चीज़ आपको ये जरूर पता होनी चाहिए कि आपके माइंड में जो है कि आप जो बर्ड्स पालना चाहते हो, क्या केवल टॉकेटिव पर्पस से पालना चाहते हो या केवल उसको ऐसे हॉबिस्ट के तौर पर पालना चाहते हो। क्योंकि कई बार क्या होता है, आपको ही लगता है कि हर तोता बोलता है, जबकि ऐसा नहीं है। टॉकेटिव पैरेट्स की जो है कुछ स्पीसीज ही ऐसी हैं जो ह्यूमंस की तरह अच्छे से बोल सकती है, इसलिए उन ब्रीड्स का चुनाव करें ताकि आप जिस पर्पस से अपना शौक पूरा करना चाहते हैं, हॉबी को मेंटेन करना चाहते हैं, उसकी आपको पहले से नॉलेज होनी चाहिए।
कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं केवल सिंगिंग म्यूजिक जैसी आवाज़ निकालते हैं, यानी वो टॉकेटिव नहीं होते हैं। बर्ड्स का आप ये देखेंगे ब्रीडिंग एक बार में, जैसे छोटे जो पैराकीट्स होते हैं मोस्टली ये पाँच छः आठ तक अंडे दे देते हैं। जितने भी बड़े पैराकीट्स हैं जैसे मकाऊ वगैरह हैं, इनका जो एग का जो क्लच साइज है वो भी काफ़ी कम होता है। इसलिए उस चीज़ को भी ध्यान में रख करके भी आप अब बर्ड्स का चुनाव कीजिए कि आप अपने बर्ड से चाहते क्या हैं। क्या आप उसको एज ए हॉबीज तौर पर रखना चाहते हैं, क्या आप उसको एज ए बिजनेस डेवलप करना चाहते हैं। तो उसी हिसाब से आपको बर्ड्स की केज की रिक्वायरमेंट, स्पेस रिक्वायरमेंट, उसकी डाइट की और उसकी एडोलेसेंट एज की, उसके बेबी को डाइट में क्या देना है, बर्ड्स की एक्चुअल डाइट क्या है, इन चीज़ों की नॉलेज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। छोटे जो पैराकीट्स होते हैं केवल वो सीड्स वगैरह आप दे दोगे और उनको थोड़ा सा ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स दे दोगे तो ऑटोमेटिक उनकी जो है रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। बड़ी ब्रीड्स में आपको पता है, जैसे स्पेशली अफ्रीकन ग्रे पैरेट्स में आपको पता है कि उनकी बॉडी की जो कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है दूसरी स्पीसीज की तुलना में ऑटोमेटिक डबल या ट्रिपल होती है। यानी अफ्रीकन ग्रे पैरेट्स को डाइट में, यानी आप उसको सीड्स के अंदर भी कैल्शियम मिक्स करके दीजिए, पानी के अंदर भी मिक्स करके दीजिए, और जो सॉफ्ट फूड आप दे रहे हैं अपने बर्ड्स को उसमें भी कैल्शियम दीजिए। उसके अलावा कैल्शियम ब्लॉक्स आपके केज के अंदर होना चाहिए, क्योंकि उसकी बॉडी में कैल्शियम पर डे जो रिक्वायरमेंट है दूसरे ब्रीड्स के कंपैरिजन में अफ्रीकन ग्रे में बहुत ज़्यादा है। ओवरडोजिंग भी कैल्शियम की ज़्यादा ठीक नहीं है, वो भी कहीं ना कहीं बर्ड्स को नुकसान करती है। हर बर्ड्स की रिक्वायरमेंट, किस बर्ड्स की कैल्शियम रिक्वायरमेंट कितनी, ये सब आप जो है एनसाइक्लोपीडिया उस बर्ड्स का पर्टिकुलर आप जाकर देख सकते हैं कि उसकी पर बॉडी बॉडी वेट के हिसाब से रिक्वायरमेंट क्या है। बर्ड्स को आपको पता है जब भी आप केज में रखते हो, टॉयज़ एक ऐसी चीज़ होती है जो कि बर्ड्स को बोर नहीं होने देते, इसलिए बर्ड्स को जितने कलरफुल टॉयज़ किसी भी ब्रीड्स को आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड करेंगे, आपका बर्ड्स उनको देख करके हेल्दी रहेगा, खुश रहेगा, अच्छे से खेलता रहेगा और बर्ड्स कभी भी स्ट्रेस में नहीं जाएगा। कई बार क्या है, आप पेयर में भी बर्ड्स पाल सकते हो यदि आपके पास समय है तो। यदि आपने इंडिविजुअल बर्ड्स पाला है तो आप ये मान के चलिए आपको उसको जो है पेयर के कंपैरिजन में आपको उसको ज़्यादा टाइम डिवोट करना पड़ेगा, क्योंकि पेयरिंग में बर्ड्स अपना टाइम आपस में यूटिलाइज कर लेता है। सिंगल बर्ड्स होने की वजह से क्या है, बर्ड्स के पास स्ट्रेस में जाने के, डिप्रेशन में जाने का एक रीज़न हो सकता है कि आप अपने काम में इतने व्यस्त हो कि उसके लिए समय बिल्कुल नहीं दे पा रहे हो। तो ऐसे में कोशिश करना चाहिए, एक तो केज साइज खूब बड़ा रखें, दूसरा कोशिश कीजिए दिन का एक दो घंटा अपने हाथ से अपने बर्ड्स को खाना जरूर खिलाएं। इससे क्या होता है कि बर्ड्स के आपके बीच में बॉन्डिंग लेवल बहुत ज़्यादा मजबूत होता है और बर्ड्स को ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है कि आप अपने बर्ड्स को टाइम स्पेंड कर रहे हैं। तो आप देखेंगे कि आपके बर्ड्स का जो एक्टिविटी लेवल है वो भी काफ़ी मेंटेन रहेगा। उसकी जो लर्निंग कैपेसिटी आपके बॉन्डिंग होने की वजह से ऑटोमेटिक बहुत जल्दी वो हर चीज़ को लर्न करने की कोशिश करेगा। यदि आपने उसको केज में ला करके सिर्फ खाना डाल करके छोड़ दिया, डिप्रेशन में जाएगा। डिप्रेशन में जाने से सबसे ज़्यादा जो मेन प्रॉब्लम आती है बर्ड्स में वो होती है अपनी फेदर प्लकिंग। फेदर से एक ऐसी ये बिहेवियरल प्रॉब्लम होती है, ये जब होती है आपके पैराकीट्स में, वो छोटे एक छोटे बजरीगर में भी आप कह सकते हो सकती है, एक लार्ज मकाऊ पैराकीट्स में भी हो सकती है कि आपने बर्ड्स तो पाल लिया है लेकिन आपके पास इतना समय नहीं कि आप उसको समय दे सके उसके टाइम के लिए। तो इसलिए बर्ड्स को प्रॉपर टाइमिंग दीजिए कि आपका बर्ड्स कहीं गलती से डिप्रेशन में ना जाए, या फेदर प्लकिंग की यदि एक बार उसके हैबिट्स डेवलप हो गई तो ऑटोमेटिक आपका बर्ड्स उसे जल्दी से रिकवर नहीं कर पाता है। इसलिए ऐसी नौबत ना है, पहले से ही अपने बर्ड्स के लिए टाइम दिन में आधा एक घंटा सुबह शाम दोपहर में, इस तरीके से आप अपने बर्ड्स के लिए टाइम निकाल करके रखिए और अपने बर्ड्स को हेल्दी रखिए। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया कि आपको कौन से पक्षी का चुनाव करना चाहिए, कौन सा पक्षी आपने पालना है, उसको पालने से पहले आपको इन चीज़ों की नॉलेज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।